साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मज़ामा केम छो कसा अहेस। साथियों आज एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर मैं चर्चा करूंगा। ये टॉपिक आपको ये सिखाएगा कि अगर वाइफ मेलाफाइड लिटिगेशंस दाखिल करती है, स्पेसिफिकली सेक्शन 494 या 498 IPC में, तो वहाँ पर आपके अधिकार कानून में क्या है। जब तक आपको आपके अधिकारों की जानकारी नहीं होगी तो जो अगली अथॉरिटी है आपको बहुत बड़े दिखेगी, पर जैसे ही आप अधिकार जान जाओगे तो आपको ये मालूम पड़ जाएगा कि इनके पास पावर ही नहीं है। ये लोग एक बेसिक थ्योरी पे काम करते हैं कि मुझे लगा, भाई तुम्हें तो बहुत कुछ लगा पर तुम्हारे लगने से हमारे बहुत कुछ लग गए। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। आज हर आदमी काम करता है सपोज करते हुए कि मैंने ऐसा मान लिया था या मुझे ऐसा लगा, पर ये गलत चीज़ है। कानून का यदि हम जुरिस्प्रूडेंस पढ़ते हैं तो हमें तीन चीज़ें बहुत ही क्लियर होनी चाहिए। सबसे पहली बात जो एविडेंस है उसका एग्जिस्टेंस, दूसरी बात सस्टेनेबिलिटी और तीसरा है एडमिसिबिलिटी। अगर तीनों ही फैक्टर नेगेटिव हैं या उनके आंसर पॉजिटिव नहीं आ रहे तो डेफिनेटली उसका फ़ायदा जो है नॉन एप्लीकांट या अक्यूज़ को जो है डेफिनेटली मिलेगा। तो साथियों उसी कड़ी में ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको काफ़ी एनलाइटन करने वाला है। वीडियो इंपॉर्टेंट है उन व्यक्तियों के लिए जो लॉ स्टूडेंट्स हैं, अपकमिंग लॉयर हैं, या उन व्यक्तियों के लिए जो पैरवी करते हैं मेंस राइट की। साथियों टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक एक बात को नोट डाउन कीजिएगा। और अगर आपकी समस्या इन फैक्ट से और सर्कमस्टेंसेस से रिजेंबल करती है तो ये वीडियो काफ़ी काम आने वाला है। और आपको लगता है कि आपका कोई मित्र, कोई साथी, कोई रिलेटिव मुसीबत में है और उसके लिए वीडियो काफ़ी सहायता प्रदान कर सकती है, तो एटलीस्ट आपसे ये प्रार्थना है कि आप इस वीडियो को शेयर करें, उस तक पहुंचाएं, ताकि कम से कम वो इनलाइटन हो सके, कंसेप्चुअली क्लियर हो सके और आगे के लिए जो है एक अच्छा वर्कआउट जो है कर सके। ठीक है जी। तो साथियों शुरू करते हैं आज का प्रेजेंटेशन। साथियों जैसा कि स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड रिसेंट जजमेंट है ऑनरेबल गुजरात हाई कोर्ट का 18 अगस्त 2023 का, रमेश भाई बनाम स्टेट ऑफ गुजरात जिसका साइटेशन है। साथियों इस मामले में एक पिटीशन फाइल की गई सेक्शन 482 सीआरपीसी के तहत by the concern petitioners for quashing and set aside the impugned FIR, जो कि रजिस्टर्ड थी अंडर सेक्शन 498A, 294B, 323, 114, 506 sub clause 2, 494, 114 IPC के तहत। जो FIR थी उसमें जो गंभीर आरोप थे वो लगाए गए कंसर्न अक्यूज पर्सन्स के ऊपर, और वो आरोप क्या थे वो हमें समझना होगा कि मेरे हस्बैंड ने मुझे एक तो असॉल्ट किया, ठीक है जी, मुझे मेंटली हैरेस किया, मुझे फिज़िकली हैरेस किया और मुझे जानबूझ के जो है मेरे ससुराल से बाहर निकाल दिया। सबसे इम्पोर्टेंट बात, उसका ये भी आरोप था कि मुझे मेडिसिन दी गई अबॉर्शन के लिए और उसका ये भी कहना था कि मुझे थ्रेटन किया गया कि अगर मैंने अबॉर्शन नहीं करवाया तो मुझे मार दिया जाएगा। उसका ये भी कहना था कि उस समय मुझे घर बसाना था, इसलिए मैंने कंप्लेंट फाइल नहीं करी, बट मेरे जो ससुराल वाले थे उन्होंने मुझे वापस नहीं लिया, जिस कारण मुझे मजबूरन जो है मेंटेनेंस केस दाखिल करना पड़ा, जिसमें मुझे व मेरे बच्चे को मेंटेनेंस जो है अवार्ड हुआ। कुछ समय तक मुझे मेरे हस्बैंड ने मेंटेनेंस दिया, बट उसके बाद लगातार मुझे धमकी दिलवाना जो है शुरू करी और इसके अलावा मुझे डिवोर्स के लिए जो है फोर्स किया और जान से मारने की भी जो है बात कही गई। साथियों, इन सब में उसके साथ साथ उसके घर वाले भी जो है शामिल हैं, ऐसा आरोप लगाते हुए ये जो कंप्लेंट थी वो दाखिल की गई। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जब एफआईआर को पेरूज करा तो ये इंडिकेट हुआ कि जो रिस्पोंडेंट कंप्लेनेंट है without mentioning the time, date and place, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, मतलब जिसको हम कहते हैं ओमनीबस एलिगेशन। तो उनका तर्क ये था कि जो भी एफआईआर है या जो भी रिपोर्ट है उसमें जो भी फैक्ट्स है उसके कॉन्सिक्वेंस में टाइम, डेट और प्लेस स्पेसिफिक नहीं है कि कब एलिज इल ट्रीटमेंट हुआ, कब क्रुएल्टीज हुई, कब हैरेसमेंट हुआ। कुल मिला के एक तर्क था कि no specific incident is mention. सबसे इंपॉर्टेंट बात, उसका ये भी मेंशन कहीं भी नहीं है कि किस तरह से वो फिजिकली या मेंटली जो है वो हैरेस हुई। एलिगेशन जो है वो जनरल है और ऐसा अपीयर होता है कि जो फैक्ट ऑफ अबॉर्शन है वो स्टेट किया गया है विदाउट एनी मेडिकल एविडेंस। और ये भी उनका तर्क था कि जो दो आठ पंद्रह को जो डेट बताई गई है दो आठ पंद्रह की, जिसके कॉन्सिक्वेंटल में जानकारी परिवादी को हुई कि उसके हस्बैंड रमेश भाई ने सेकंड मैरिज कर ली है और लास्ट डेट जो है वो है दो आठ पंद्रह की, जिसमें उसको मालूम पड़ा कि उसके पति रमेश भाई ने सेकंड मैरिज जो है परफॉर्म कर ली है, जिसके आधार पर जो है इसने कंप्लेंट जो है फाइल करी। साथियों, यहाँ पर जो भी आर्गूमेंट्स मैंने बताया यही आर्गूमेंट्स थे पिटिशन एडवोकेट के, और जो अपोजिट पार्टी के एडवोकेट हैं और जो एपीपी है उसने इसका अपोज किया। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो लर्नेड काउंसिल थे पिटिशनर के, उन्होंने कोर्ट का ध्यान दिलाया टूवर्ड्स एनेक्शन नंबर बी, जो कि डॉक्यूमेंट था फैमिली कोर्ट बांद्रा मुंबई का, जो कंसर्न करता है पिटिशन नंबर 2639 ऑब्लिक 2011 से, जिसमें एक रीजन ऑर्डर के जरिए 25/2/14 को डिवोर्स जो है ग्रांट कर दिया गया in favour of the husband. और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जो वर्तमान एफआईआर है ये डिज़ाइन की गई है और एज ए डिवाइस इसको यूज़ किया जा रहा है टू हैरेस द पिटिशनर, क्योंकि ये लंबे टाइम बाद जो है फाइल हुई है छब्बीस बारह पंद्रह को। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर एफआईआर को पेरूज करें तो it will be indicated that कि complainant was well aware of decree of divorce, जो कि पास हुई है पिटीशन नंबर 2639 ऑब्लिक 2011 में, और ये डिक्री जो है पारित हुई है पच्चीस दो दो हज़ार चौदह को। तो एक इंडिकेटिव है कि just to harass the petitioner.
कंप्लेनेंट ने जो है एक केस जो है कॉन्कॉक्ट किया, उसको डिवाइस किया और ultimately it was filed before the competent authority ताकि किसी न किसी रूप में हस्बैंड को जो है हैरेस कर सके, जिस कारण ये प्रोसीडिंग जो है वो abuse of process of law है। कितना सिस्टमेटिक और कितना ईजी आर्गूमेंट था। इस कारण उनका कहना ये था कि जो एफ आई आर है ये मिसयूज ऑफ प्रोसेस है, it is liable to be discarded. अगर एक बार डिवोर्स ग्रांट हो गया और ये चैलेंज नहीं है तो डिक्री बिकम फाइनल। तो इस सिनेरियो में ना तो वाइफ फाइल कर सकती है 498 है और ना ही फाइल कर सकती है 494, जिस कारण एफ आई आर जो है मेलाफाइड और एफ आई आर लंबे टाइम के बाद जो है लॉन्च की गई है। तो उनका कहना था कि हमने कोई भी अपराध कारित नहीं करा है, entire F I R is concocted and if the entire F I R is perused it will be clear that कि एलिगेशन जो है वो जनरल है। नंबर दो, कोई भी एविडेंस सपोर्टिंग नहीं है। नंबर तीन, हमने डिवोर्स लिया, ये तथ्य जो है जानकारी में है वाइफ की, उसके बाद उसने लंबे टाइम बाद षड्यंत्र करते हुए एक डिवाइस्ड एफ आई आर जो है वो बनाते हुए हमको जो है हैरेस किया है। साथियों, उनका ये भी कहना था कि एफ आई आर जो है उसमें जो फैक्ट है उस पर हम रिलाई कर रहे हैं, और ये बात भी सही है कि डिफेंस या कंट्रोवर्शियल फैक्ट नहीं देखना है, पर हम ये कहते हैं कि अगर एफ आई आर का अवलोकन करें, even though no prima facie case is made out, that's why we are within the scope of section 482 of C R P C, जिसका एक ही मात्र ऑब्जेक्ट है कि जो मटेरियल सफिशिएंट रिकॉर्ड पर है, क्या उसे अफर्मेटिव सेंस में लेने पर प्रथम दृष्टया मामला ट्रायल के लिए बनेगा या नहीं बनेगा। अगर नहीं बनता है तो देन द कंसर्न कंप्लेंट और the F I R liable to be quashed. साथियों, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कोर्ट ने जो फाइल को अध्ययन किया तो कोर्ट ने देखा कि जो रमेश भाई हैं और जो रेस्पोंडेंट हैं सोनल बहन, इनकी शादी हुई है, दोनों हस्बैंड और वाइफ थे और 6/3/2005 को ये मैरिज हुई थी। इस मैरिज से जो है एक डॉटर भी हुआ और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि हस्बैंड ने जो है एक पिटीशन फाइल किया डिवोर्स का, जिसको नोटिस जो है वाइफ को सर्व हुए, जिसके डॉक्यूमेंट जो है रिकॉर्ड पर है as a annexure number B. ये चीज़ इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हम क्या डॉक्यूमेंट को प्लेस नहीं करते हैं। जब तक आप डॉक्यूमेंट को प्लेस नहीं करोगे तो कोर्ट को मैटर क्लियर ही नहीं होगा आपका। और उनका ये भी कहना है कि जब डिवोर्स ही ग्रांट हो गया है और डिवोर्स को चैलेंज नहीं किया गया है, it has attained the finality and that's why it is a fit case where remedy is to be granted. तो कोर्ट ने इस सिनेरियो को भी जो है देखा कि जो एक एफ आई आर है और जो ये डिक्री ऑफ डिवोर्स है, ये कितना लंबा गैप जो है लिए हुए है। जब वाइफ की जानकारी में फैक्ट है कि हस्बैंड ने जो है डिक्री ऑफ डिवोर्स फाइल कर रखा है, वो जाती नहीं है, कंटेस्ट करती नहीं है, चैलेंज उसने करा नहीं है, तो ऐसा लगता है कि एफ आई आर जो है वो एज अ काउंटर ब्लास्ट है। तो कोर्ट ने लिखा भी है इसको कि in the background of the above undisputed facts, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट रखा करो, ये चीज़ बहुत काम की आपके लिए, क्योंकि जो भी फैक्ट आप लिखते हो इट शुड बी अनकॉन्ट्रोवर्टेड। अगर वो कॉन्ट्रोवर्टेड हैं तो कोई भी रिलीफ आपको नहीं मिलेगी, because controverted fact could be decided in course of trial, not in course of petition under section 482 of C R P C. तो 498 है और अदर एलिज्ड ऑफेंसेस जो है फाइल किए हैं आफ्टर डिक्री ऑफ डिवोर्स। तो ये क्लियर है कि ये पूरा का पूरा प्रोसीडिंग जो है लंबे टाइम बाद केवल हैरेस करने के लिए जो है फाइल किया गया। फिर कोर्ट ने डिफाइन किया 498 को, 494 को। तो प्लेन रीडिंग क्या आ रही है कि हस्बैंड और वाइफ का रिलेशनशिप जो है होना चाहिए।
कि जब कंप्लेंट फाइल हो रही है तो ना तो हस्बैंड एग्जिस्ट कर रहा है और ना ही उसके रिलेटिव जो है एग्जिस्ट कर रहे हैं। और कोर्ट ने ये भी स्पेसिफिक कर दिया कि the expression husband does not include the former husband and that's why court ने ये कहा कि जो लेजिस्लेचर है, जो हमारी पार्लियामेंट है, उसने वर्ड यूज़ करा है husband and relative of the husband. इस तरह से वुमेन की जगह पर वर्ड यूज़ करा है वाइफ। तो कुल मिला के एलिगेशन जब लेवल की जा रहे थे तो वो वुमेन तो थी पर वो वाइफ नहीं थी, जिस कारण वो किसी भी रूप में 498A IPC के एम्बिट में नहीं आते हैं। और जहाँ तक बात 494 की, जो कि हस्बैंड ने जो है डिवोर्स ले लिया है और उसके बाद जो है विधिवत मैरिज करी है और इन द मीन वाइल ना तो डिग्री चैलेंज है, ना ही उस पर कोई स्टे है और ना ही जजमेंट को जो है सेट असाइड किया गया है, तो इस सिनेरियो में 494 भी जो है एप्लीकेबल नहीं होगा। साथियों, यहाँ पर कोर्ट ने एक रिसेंट जजमेंट था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का, Mohammad versus state of UP का, उस पर लड़ाई करा और कोर्ट ने लिखा कि जब FIR या इसके कंटेंट जो है वो जनरल है और अगर FIR को एज अ गॉस्पेल ट्रूथ हम सही मान भी लें तब भी कोई केस मेड आउट नहीं होता है, तो ऐसी FIR को कंटिन्यू रखने से कोई भी फ़ायदा किसी पक्ष को जो है वो नहीं हो सकता। Ultimately it will amount to abuse of process. तो कुल मिलाकर कोर्ट ने लिखा अपने फैसले के अंदर कि डिवोर्स फाइल होने के लगभग लगभग काफ़ी लंबे टाइम बाद ये एक्सेप्ट करना कि उसको हैरेस किया गया होगा या उसका सामान जो है हड़प कर लिया होगा या उसको माल ट्रीटमेंट दिया होगा, इट इज़ बियॉन्ड इमेजिनेशन। तो कुल मिला के कोर्ट ने कहा कि जो FIR में एलिगेशन है वो जनरल है, हस्बैंड को डिवोर्स हुआ है, उसके बाद आपने केस फाइल किया है और वो भी सपोर्टिंग एविडेंस के बगैर है और डिग्री ऑफ डिवोर्स चैलेंज नहीं है, तो इस स्थिति में जो ये केस है, जो बेसिक लॉ है स्टेट ऑफ हरियाणा बनाम भजन लाल का, उससे गवर्न है, जिसमें स्पष्ट है कि अगर एलिगेशंस वेग हैं, जनरल हैं, तो वहाँ पर FIR को जो है क्वैश कर देनी चाहिए। तो कोर्ट ने looking to the fact and circumstances FIR को क्वैश करने के आदेश पारित किए। तो साथियों, आज की वीडियो से हमें तीन शिक्षाएं मिलती हैं। सबसे पहली बात, आप जब भी प्लीडिंग्स करें, जो भी डॉक्यूमेंट्स उसको फाइल पर जरूर प्लेस करें। आप लोग नहीं करते हो, नुकसान आपका होता है, ये बात विशेष ध्यान रखें। नंबर टू, जब भी आप आर्गूमेंट कर रहे हैं, it should be systematic, it should not be confusing. Number तीन, आप इवेंट्स को बनाते हुए चलें, उसके बाद क्रक्स पॉइंट क्या है उसको बनाते हुए चलें, उसके बाद हमें किस पॉइंट को अर्ज करना है उसको ध्यान में रखते हुए चलें, तो हमें वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आनी है। यहाँ पर हस्बैंड की स्टोरी बिल्कुल स्टैटिक थी, इस तारीख को शादी हुई, इस तारीख को बच्चा हुआ, इस तारीख को अलग हो गए और इस तारीख को मैंने जो है डिवोर्स के लिए केस फाइल किया, इस तारीख को समन्स गए या अपीयर नहीं हुई, एक्सपर्ट डिवोर्स हो गया, वो चैलेंज नहीं है, उसके बाद जो है केस फाइल है। तो इट इज़ इंडिकेटिंग दैट कि चेन ऑफ इवेंट्स जो है वो कंप्लीट नहीं है वाइफ के, उल्टा ये मेरे कंप्लीट है, and it is indicating that the wife is about to misuse the process of law. तो अगर ये स्थिति हम प्रकट करते हैं, प्लीड करते हैं, तो डेफिनेटली जो है हमको फ़ायदा मिलने वाला है। साथियों, ऐसे ही अपडेट्स के लिए इस पेज को फॉलो और लाइक करें। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।